मोनू माने सर की पतोदी कोट में पेशी हुई है। इसी पैरे बहousse और चॉँन धीर को अन्यमामले में और अब ऐसे में हत्या के परयास का ये मामला है जिसको लेकर आज मोनू माने सर की वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये सुनवाई हुई और कोर्ट ने मोनू माने सर को चौदा दिनों के लिए न्याए खिरासत में भेज दिया है मोनु माने सर फिलाल भोंड सी जेल में बंद है और ऐसे में उसे आने वाले दिनों में भी जेल में ही रहना होगा चुकि नियाए खिरासत में कोट द्वारा भेजा गया है हत्या के पर्यास का ये पूरा मामला है जिसको लेकर आज सुनवाई हुई है और गुरुगराम से हमारे सयोगी आकाश खुराना जुड़ गए है फॉन लाइन पर आकाश बड़ी खबर आई है मोनु माने सर को 14 दिनों के लिए नियाए खिरासत भेज दिया है कोट द्वारा किस तरह से रहा आज का कोट के भीतर का पूरा कामकाज मोनु माने सर की वीडियो कॉस्टेंटि नियाए खिरास बड़ी खिरास बेजा गया है और पहले बॉन सी जेल मोनु माने सर बंड है और आपको पता दे की प्रोड़क्शन वारन पर जो है गुरुग्राम पुलिस राजस्तान से मोनु माने सर को लेकर आई थी भही पटोडी ठाना में एक मामला दर्ज था जहां पर दो समुदा है कि भी जो है जगड़ा हुआ था उसमें मोनु माने सर का नाम जो है वो फायार में शामिल किया गया था तो उसी पूरे मामले में मोनु माने सर जो है फरवरी में ये पूरा मामला दर्ज किया गया था उसके बाद से ही परार चल रहा था नूसी आई अई ने जब मौनु माने सर को गिरफ़तार किया था से एक माने सर से उसके बाद राजस्तान कुलिस जो है नासित जुने रख्यकांड में मोनु माने सर को अपने साथ लेगे रहे हैं आज मोनु माने सर को एक बड़ फिर मटोदी कोर्ट में पेश वीडियो पेशी हुई जहां पर उसे चौदर दिन की नायक हिरासत बेजा देने के लिए तो आपको बता दें कि मोनु मानेसर को फिलाल जेल में रहना पड़ेगा चौदर दिन की नायक हिरासत में पटोदी कोट ने भेज दिया है हत्या के परियास का इमामलता जिसको लेकर आज वी सी के माध्यम से मोनु मानेसर की पेशी हुई है